नमस्कार, BansalNews की खास पेशकश आयुष्मान में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ जया शर्मा। जैसा कि आप जानते हैं कि आयुष्मान में हर बार स्वास्थ्य संबंधी समस्याओं पर कुछ खास जानकारी दी जाती है, तो इसी कड़ी में आज हमारे साथ है डॉक्टर रश्मि वर्मा, जो बंसल हॉस्पिटल में कंसल्टेंट इंटरनल मेडिसिन है। डॉक्टर रश्मि, बहुत स्वागत है आपका कार्यक्रम में।
Thank you very much.
तो आज हम बात करने वाले हैं डेंगू बुखार के बारे में और इसके साथ ही आपको बताएंगे इसके उपचार। अगर आप भी इससे जुड़ा कोई सवाल पूछना चाहते हैं तो नंबर्स लगातार आपकी टीवी स्क्रीन पर फ्लैश हो रहे हैं, आप इन नंबर्स पर कॉल करिए और डायरेक्ट डॉक्टर रश्मि से आप सवाल पूछ सकते हैं। तो चलिए कार्यक्रम की शुरुआत करते हैं। डॉक्टर रश्मि, सबसे पहला सवाल मेरा आपसे डेंगू से रिलेटेड यही है कि डेंगू आखिर क्या है, ये जानकारी हमारे दर्शकों तक पहुंचाइए।
देखिए, डेंगू एक viral Infection है। एडीज इजिप्टाई नाम का मच्छर होता है जो दिन में आ, काटता है और ये डेंगू इन्फेक्शन कॉज करता है। डेंगू बेसिकली चार सेरोटाइप्स का होता है, डेंगू वन, टू, थ्री एंड फोर। ये इन्फेक्शन जनरली मानसून सीजन जब मच्छरों का ब्रीडिंग ज़्यादा होता है उस समय ये फैलता है। डेंगू में आम तौर पे देखा गया है फीवर, जनरलाइज बॉडी मेलेज, थकान, आंखों के चारों तरफ दर्द, इस तरीके के सिम्टम्स आते हैं। आ, ये मानसून में ज़्यादा प्रोडोमिनेंट रहने वाला इन्फेक्शन है।
बिल्कुल, तो डेंगू से जुड़ी हुई तमाम जानकारी आप भी अगर लेना चाहते हैं, कोई सवाल आपका है तो नंबर्स लगातार टीवी स्क्रीन पर फ्लैश हो रहे हैं, आप इन पर कॉल करिए। डॉक्टर रश्मि के जरिए आप डायरेक्ट सवाल पूछ सकते हैं। डॉक्टर रश्मि, डेंगू बुखार क्या है ये तो हमने जान लिया, लेकिन अब मैं आपसे ये जानना चाहती हूँ कि कैसे इसे पहचाना जा सकता है, इसके सिम्टम्स क्या होते हैं और क्या इसका उपचार होता है।
देखिए, डेंगू मैंने आपको बताया जैसे कि एक viral Infection है। शुरुआती दौर में जो क्लासिकल डेंगू फीवर होता है उसमें पेशेंट को फीवर, हाई ग्रेड फीवर 101, 2 इस तरह से फीवर आता है। फीवर आने के साथ साथ मरीज बताता है कि उसे ठंड भी लगती है। फीवर आने के दो से तीन दिन के बाद शरीर पर रैशेज आ जाते हैं, जिसे कहते हैं पेटिकियल रैशेज। ये बहुत ही क्लासिकल है डेंगू फीवर का। इसके अलावा आंखों के चारों तरफ बहुत दर्द होना, हड्डियों में दर्द होना, हमारे टर्मिनोलॉजी में हम इसे ब्रेक बोन फीवर अर्थात हड्डी तोड़ बुखार कहते हैं। मरीज बताता है कि इतना दर्द रहता है कि बिस्तर से उठने में असमर्थ हैं। ये बहुत ही आम लक्षण है डेंगू फीवर के। इसके अलावा नाक से मुंह से खून आने लगना, पेशाब लाल होने लगना या मोशन जाने पे मोशन काला होना, ये सारा डेंगू के सिम्टम्स होते हैं जो बहुत ही आम तौर पर देखने के लिए मिलते हैं।
बिल्कुल, तो ये सिम्टम्स हैं जिनका ध्यान रखना आपको बेहद ज़रूरी है।
ठंड देकर बुखार आना, आंखों के आसपास दर्द होना, इसके साथ ही बॉडी में ज़्यादा दर्द होना, तो ये वो सिम्टम्स हैं जो डेंगू बुखार के हैं। और अगर ऐसे लक्षण आप में पाए जाते हैं तो तुरंत आपको डॉक्टर से कंसल्ट करना चाहिए। यही सलाह हम और डॉक्टर रश्मि आपको दे रहे हैं। डॉक्टर रश्मि, ये आपसे समझना चाहूँगी क्योंकि जिस तरह से आपने जो सिम्टम्स बताए हैं, ये मुझे बताइए कि डेंगू बुखार कितना डेंजरस हो सकता है अगर इस पर ध्यान नहीं दिया जाता है, यदि इसके सिम्टम्स पर समय रहते ध्यान नहीं दिया जाता है तो।
आ, बहुत ही ज़रूरी है ये समझना कि डेंगू क्या है और कितना ये सीवियर इन्फेक्शन हो सकता है। आ, तीन तरीके के डेंगू फीवर्स को हमने क्लासिफाई किया है। एक होता है क्लासिकल डेंगू फीवर, इसमें सिंपल बुखार आता है, शरीर में थकान रहती है, हड्डियों में दर्द रहता है। इसके बाद जो कंडीशन आती है वो होता है डेंगू हीमोरेजिक फीवर। ये चिंता करने का विषय, ये ऐसी कंडीशन है जहां पे थ्रोम्बोसाइटोपिनिया अर्थात प्लेटलेट काउंट फॉल होने लगता है और इसकी वजह से शरीर में कहीं भी खून का रिसाव होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। इसके अलावा हीमो कॉन्सेंट्रेशन होने लगता है। इससे भी एक सीवियर कंडीशन होती है जिसको हम बोलते हैं डेंगू शॉक सिंड्रोम। ये वो कंडीशन होती है जहां पे पेशेंट एकदम सीरियस हो जाता है, फीवर के साथ साथ नब्ज नाड़ी आना बंद हो जाती है, अर्थात बीपी कम हो जाता है, पल्स फीबल हो जाती है। ऐसे पेशेंट को तुरंत हमें आइनोट्रोपिक सपोर्ट मतलब बीपी बढ़ाने वाली मेडिकेशंस पे लेना पड़ता है। इस पेशेंट में खासकर मोर्टेलिटी बाकी दोनों कंडीशन से ज़्यादा होती है क्योंकि शरीर में प्लाज्मा लीकेज होने लगता है, शरीर में कईयों जगह पे खून का रिसाव होने लगता है। तो ये कंडीशन को बहुत ही अर्ली रिकॉग्नाइज करना ज़रूरी है, नहीं तो मोर्टेलिटी होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। कंपेयर जब करते हैं तीनों चीज़ों में तो क्लासिकल फीवर जो है वो तीन से चार दिन में पेशेंट इम्प्रूव करने लगता है और सिंपल दवाएं पैरासीटामोल से रिस्पॉन्ड करने लगता है। डेंगू हीमोरेजिक फीवर और शॉक सिंड्रोम में पेशेंट को एडमिट करना पड़ता है और खासकर बात करते हैं शॉक सिंड्रोम, ऐसे पेशेंट को आईसीयू की भी नीड पड़ सकती है। तो डेफिनेटली डिपेंडिंग अपॉन पेशेंट कैसा है, uh, काफ़ी सीरियस इन्फेक्शन होता है डेंगू और अर्ली रिकॉग्निशन सिम्टम्स का बहुत ज़रूरी होता है।
यानी कि डॉक्टर रश्मि, ये माना जाए कि डेंगू का टाइप कौन सा है उसके ऊपर भी ट्रीटमेंट डिपेंड करता है कि आखिर पेशेंट को किस ट्रीटमेंट की ज़रूरत है।
बिल्कुल, बिल्कुल सही कह रही हैं आप। अगर क्लासिकल फीवर है तो सिंपल पैरासीटामोल की दवा देनी है, टेम्परेचर फॉल करता रहे, एडिक्वेट हाइड्रेशन मतलब पानी का पर्याप्त मात्रा अगर पेशेंट लेता रहे तो घर पे ही बिल्कुल अच्छे से उपचार हो सकता है, पेशेंट रिकवर कर सकता है। लेकिन अगर डेंगू हीमोरेजिक फीवर है या शॉक सिंड्रोम है, ऐसी कंडीशन में लापरवाही करना आ, मरीज़ की जान जा सकती है। बिल्कुल आप तुरंत से तुरंत डॉक्टर से मिलें, तुरंत एडमिट कराएं, प्रॉपर ट्रीटमेंट मिलना चाहिए डिपेंडिंग कि पेशेंट की कंडीशन कैसी है।
बिल्कुल, लेकिन इसके लिए ये ज़रूरी है कि अगर कोई भी सिम्टम्स जो आपको लगातार स्क्रीन पर इस वक्त दिख रहे हैं, अगर उनमें से कोई भी सिम्टम्स आपको नज़र आते हैं तो तुरंत आपको डॉक्टर से कंसल्ट करना चाहिए ताकि समय रहते डॉक्टर उस डेंगू के प्रकार की पहचान कर सके और उस हिसाब से आपको ट्रीटमेंट दे सके, क्योंकि डेंगू बुखार आपके लिए ख़तरनाक साबित हो सकता है। आगे बढ़ेंगे डॉक्टर रश्मि, मेरा आपसे अगला क्वेश्चन ये है कि वार्निंग साइंस क्या होते हैं, किस स्थिति में ज़रूरत पड़ती है पेशेंट को कि अब डॉक्टर्स के पास जाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो गया है?
जी, बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल है ये। बहुत सारे लोग इस सीज़न में फीवर से ग्रसित रहते हैं। सिंपल वायरल फीवर हो सकता है, डेंगू हो सकता है, मलेरिया, चिकनगुनिया, ये सारे ही जो बीमारियां हैं इनमें प्रेजेंटिंग जो कंप्लेन होती है पेशेंट की वो फीवर होती है। तो ऐसी कंडीशन जहाँ पे तेज़ बुखार आ रहा है, ऐसी कंडीशन जहाँ पेट में दर्द हो रहा है, वॉमिटिंग हो रही है, शरीर पे पेटिकियल रैशेज अर्थात बिंदियाँ, लाल रंग की बिंदियाँ बनने लगती हैं, ये इंडिकेशन होता है कि शरीर में थ्रोम्बोसाइटोपिनिया हो सकता है। आप तुरंत डॉक्टर से मिले। इसके अलावा अगर बहुत ज़ोर पेट में दर्द हो रहा है, पीलिया हो रहा है, ऐसी कंडीशन में आप तुरंत डॉक्टर के पास टर्न अप करिए, आप इन्वेस्टिगेट कराइए और सही कारण पता चलना चाहिए कि बीमारी क्या है। अगर डेंगू है तो उसका प्रॉपर ट्रीटमेंट लेना बहुत ज़रूरी है। इसके अलावा बहुत सारी और भी जो इलनेसेस हैं जो इसी तरह से प्रेजेंट करती हैं, मलेरिया हो गया, चिकनगुनिया हो गया, तो इनका टेस्ट होना बहुत ज़रूरी है और सही समय पे टेस्ट के द्वारा पता करना कि कारण क्या है फीवर का, ये बहुत ही ज़रूरी है।
बिल्कुल, तो डेंगू बुखार से जुड़े हुए और भी कई सवाल हम डॉक्टर रश्मि से पूछेंगे, लेकिन कॉलर हमारे साथ पहले जुड़ गए। आजम हमारे साथ फोन लाइन पर बुधनी से जुड़े हुए हैं। आजम, स्वागत है आपका, क्या पूछना चाहते हैं आप?
जी मैडम नमस्कार।
जी
हेलो।
जी आजम, अपना सवाल पूछिए।
जी मेरे सिर में बहुत दर्द रहता है और आँखों में आँखों में बहुत दर्द रहता है।
जी
जी आजम जी, पहले तो नमस्कार। देखिए, आपको सर में जो दर्द रहता है ये कितने दिन से है आपको?
जी।
आजम, कितने दिन से आपके सर सर में दर्द बना हुआ है?
हेलो। मैं मैडम मैडम दो एक महीने हो गए लगभग सिर दर्द बंद नहीं हो रहा और आँखों में बहुत जलन है मेरे, बहुत परेशान रहता हूँ मैं, दर्द है बहुत ज़्यादा।
देखिए, आज हम डेंगू की बात कर रहे हैं आजम जी। आपने बताया आपका सर दर्द और जो आंखों के चारों तरफ जलन है वो डेढ़ दो महीने से है। तो मैं आपको बता दूं जो डेंगू है ये एक एक्यूट फेब्राइल इलनेस है। एक्यूट मतलब तीन से सात दिन का ड्यूरेशन जनरली रहता है सिम्टम्स का। तो जो आपका सर दर्द है इसका कोई और कारण हो सकता है, इसका प्रॉपर इवेलुएशन आप करवाइए, बट आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। ये डेंगू से संबंधित सर दर्द या आंखों के चारों तरफ जलन नहीं है, आपको घबराने की इसमें ज़रूरत नहीं है। प्रॉपर इसका वर्कअप आप लीजिए, है ना।
बिल्कुल, बहुत धन्यवाद आपका आजम कॉल करने के लिए और उम्मीद है कि जो सवाल आपने पूछा उसका जवाब डॉक्टर रश्मि के जरिए आपको ज़रूर मिल गया होगा। डॉक्टर रश्मि, अगला सवाल मेरा आपसे ये है, क्योंकि लंबे समय से कोविड बीमारी से हम चल रहे हैं, उससे अभी गुजर ही रहे हैं और ऐसे में किसी व्यक्ति को, किसी मरीज़ को डेंगू अगर घेर लेता है तो ये कितना डेंजरस होता है?
आ, बिल्कुल सही आ, बात है ये कि हम कोविड एरा से गुजर रहे हैं। बेसिकली कोविड का प्रेजेंटेशन भी हाई ग्रेड फीवर होता है, बट मैं आपको छोटा सा एक डिफरेंस बताना चाहूँगी। कोविड जो है वो एक रेस्पिरेटरी इलनेस है, मतलब प्रेजेंटिंग सिम्टम्स पेशेंट के फीवर के साथ कफ, सोर थ्रोट, मतलब गले में खराश, सांस लेने में तकलीफ, ऑक्सीजन की मात्रा कम होना, ये सारी चीज़ें होंगी। डेंगू एक एक्यूट फेब्राइल इलनेस है, मच्छर से फैलने वाली बीमारी है, वायरल इलनेस है। इसमें प्रेजेंटिंग सिम्टम मतलब जो पेशेंट सिम्टम लेकर आएगा वो तेज़ बुखार के साथ हाथ पाँव में दर्द, बॉडी मेलेज, आंखों के चारों तरफ जलन या दर्द होना, या थ्रोम्बोसाइटोपिनिया के सिम्टम्स जैसे कि शरीर पे चकत्ते बनना, पटीकियल रैशेज, मुंह से या नाक से खून का रिसाव होना, ये सारे सिम्टम होंगे। जो सोर थ्रोट और ये सारी सिम्टम्स हैं ये कोविड में ज़्यादा देखने के लिए मिलेंगे। डेफिनेटली कोविड में यदि किसी व्यक्ति को कोविड हुआ है, उसके बाद उसकी इम्यूनिटी सप्रेस हो गई है, तो डेफिनेटली डेंगू जो है वो ज़्यादा सीवियर होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो सिम्टम्स दोनों के डिफरेंट रहते हैं।
बिल्कुल, सिम्टम्स दोनों के डिफरेंट हैं, लेकिन इलाज की ज़रूरत होती है और यदि समय पर इलाज कर लिया तो फिर आपकी जान बच सकती है, नहीं तो ये आपके लिए बेहद खतरनाक साबित हो सकता है। डॉक्टर रश्मि, अगला सवाल मेरा आपसे यह है, ये मैं आपसे समझना चाहूँगी कि अगर किसी व्यक्ति को डेंगू बुखार हो गया है तो उसे किस चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए, खान पान कैसा हो, उसकी दिनचर्या कैसी होनी चाहिए?
जी, जैसे कि अभी बात हुई थी कि क्लासिकल डेंगू फीवर जो होता है उसमें हम पेशेंट को घर पे ही होम बेस्ड ट्रीटमेंट ही करते हैं। पैरासीटामोल टाइम से लीजिए ताकि टेम्परेचर बहुत बढ़ने ना पाए। दूसरा, डिहाइड्रेशन ना हो। डिहाइड्रेशन से बचने के लिए हमें पानी की पर्याप्त मात्रा लेनी है। इसके अलावा इलेक्ट्रोलाइट इम्बैलेंस ना हो, इसके लिए पानी के साथ इलेक्ट्रॉल का सेवन ज़रूर करिए। ग्लूकोज रिच वाटर लीजिए। खाने में क्या चीज़ें अवॉइड करें डेंगू में, देखिए ऑयली और स्पाइसी फूड को आप अवॉइड करिए। ऐसा खाना लीजिए जो आसानी से पच सके, पानी की कमी ना होने दें। ये सारी चीज़ों का ध्यान रखेंगे तो डेफिनेटली आप होम बेस्ड ट्रीटमेंट में भी बिल्कुल डेंगू से रिकवर कर सकते हैं।
बिल्कुल, लेकिन इसके लिए ज़रूरी है कि जो बातें डॉक्टर रश्मि ने बताई हैं उनका ध्यान रखिए। और क्योंकि डॉक्टर रश्मि, कई बार ऐसा होता है मानसून सीज़न अभी इस वक्त चल रहा है और ऐसे में सफाई का भी ध्यान लोग नहीं रखते हैं, तो मैं चाहूँगी कि आप वो बातें भी हमारे दर्शकों तक पहुँचाइए कि सफाई कितनी ज़रूरी है डेंगू से बचाव के लिए भी और मानसून में बाकी बीमारियों से बचाव के लिए भी।
बहुत ही अच्छा सवाल, बहुत ही अच्छी बात आपने कही है मैडम। देखिए, डेंगू फैलता कैसे है? सबसे पहली चीज़ मच्छर से फैलता है। आ, जो एडीज़ मच्छर होता है ये मानसून ब्रीडिंग सीज़न होता है। इस समय मच्छर का जो ब्रीडिंग सीज़न है उस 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 समय इस बीमारी का फैलने के चांसेस ज़्यादा हैं। ध्यान इस चीज़ का रखिए कि पानी को इकट्ठा मत होने दीजिए।
सिंपल हम घर में कूलर्स वगैरह यूज़ करते हैं, प्लीज़ रेगुलरली आप पानी को चेंज करते रहिए। घर के आसपास अगर गड्ढे वगैरह हैं तो उनको भरवा दीजिए, नाली ये सब चीज़ों को ढकिए ताकि खुली जगह ना रहे, मच्छरों का जो ब्रीडिंग है वो आप उसको रोक सकें। अगर पानी का कहीं इकट्ठा बहुत ज़्यादा हो भी रखा है तो इंसेक्टिसाइड वगैरह का यूज़ करिए, मॉस्किटो नेट्स का यूज़ करिए, मॉस्किटो रिपेलेंट्स का बराबर यूज़ करिए। हो सके तो इस सीज़न में पूरे बाहों वाले कपड़ों को पहनिए। छोटे बच्चों को खासकर बाहर जब भेज रहे हैं तो मॉस्किटो रिपेलेंट्स लगा के भेजिए, पूरे कपड़े पहनाइए, क्योंकि छोटे बच्चे बड़ों के मुकाबले किसी भी बीमारी से ग्रसित और उसकी सीवियरिटी को प्रोग्रेस होने में ज़्यादा ससेप्टेबल होते हैं। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। साफ सफाई बहुत ज़रूरी है। आपके चारों तरफ आप इस चीज़ पे ध्यान दीजिए कि एज अ कम्युनिटी मच्छरों का जो ब्रीडिंग है हमें उसे रोकना है। सफाई जितना रहेगी हम इस बीमारी से बच सकते हैं। ना कि सिर्फ डेंगू, मच्छर से फैलने वाली और भी बीमारियां हैं जैसे मलेरिया है, चिकनगुनिया है, आप इनसे भी बच सकते हैं। पानी का जो इकट्ठा होना है उसको डेफिनेटली आप रोकिए।
बिल्कुल, और यानी कि ये कहा जा सकता है कि सफाई का आपको खास तौर पर ध्यान रखना है, हाइजीन मेंटेन करके रखिए। इसके साथ ही मानसून सीजन में जितना हो सके उतना बाहर का खाने से आप परहेज करेंगे तो डेंगू जैसी तमाम बीमारियों से आप खुद भी बच पाएंगे, अपने परिवार को भी सुरक्षित रख पाएंगे। डॉक्टर रश्मि, अगला सवाल मेरा आपसे है कि डेंगू के रिस्क रिस्क फैक्टर क्या होते हैं, वो बताइए।
देखिए, दो चीज़ें हैं, एक तो एनवायरमेंटल रिस्क फैक्टर हैं और दूसरा है कि पर्टिकुलर इन पेशेंट की बात करते हैं। इन्वायरमेंटल रिस्क फैक्टर हम जानते हैं कि हम एक ट्रॉपिकल कंट्री हैं, ट्रॉपिकल कंट्री जहाँ पे ह्यूमिडिटी ज़्यादा है, मानसून खासकर ब्रीडिंग सीजन होता है डेंगू मच्छर के लिए, सारे ही मच्छरों के लिए इनफैक्ट। तो आप अपने जो मैंने आपको बताया है कि बचाव करने के लिए पानी का इकट्ठा ना होने देना, ब्रीडिंग जो है मच्छरों की उसको रोकना है। दूसरी बात करते हैं रिस्क फैक्टर फॉर इंडिविजुअल। देखिए, बच्चों में, लेडीज़ में जो डेंगू है उसकी चांसेस ज़्यादा होती हैं, प्लस सीवियरिटी ऑफ इलनेस की भी चांसेस ज़्यादा होती हैं। इसके अलावा देखा गया है जो लोग रेस्पिरेटरी इलनेसेस से गुजर रहे हैं जैसे एस्थमा हो गया, सीओपीडी हो गया, इनका भी प्रोग्रेशन ऑफ द डिजीज़ वो ज़्यादा होता है। तो ये सारे रिस्क फैक्टर्स आपको ध्यान रखने हैं। खाने पीने को, को बहुत ध्यान में रखिए, स्वस्थ खाना लीजिए, इस सीज़न में पानी का सेवन ज़्यादा से ज़्यादा करिए तो डेफिनेटली हम डेंगू से बच सकते हैं।
बिल्कुल, तो ये महत्वपूर्ण बातें जिनका ध्यान रखना आपको ज़रूरी है। डॉक्टर रश्मि, आगे बढ़ेंगे। अगला सवाल मेरा आपसे यह है, कितने दिनों तक डेंगू का असर आपकी बॉडी में रहता है और कितने दिन बाद रिकवर पेशेंट करने लगता है?
डेंगू के बारे में बताना चाहूँगी कि तीन स्टेज में ये बीमारी चलती है। सबसे पहले आती है फेब्राइल स्टेज, जब पेशेंट को तेज़ ठंड देखे बुखार आता है। दो से तीन दिन तक ये स्टेज रहती है, कभी-कभी पाँच से सात दिन तक भी रह सकती है। ऐसे समय पे हम पैरासीटामोल से ट्रीटमेंट करते हैं। उसके बाद आती है आपकी क्रिटिकल फेज। ये वो फेज होता है जब पेशेंट सिंपल dengue fever से हीमोरेजिक या शॉक सिंड्रोम कंडीशन में प्रोग्रेस कर सकता है।
उसके बाद आती है आपकी रिकवरी फेज। ये जनरली तीन स्टेज में प्रोग्रेस करती है डिजीज़ और कंप्लीट रिकवरी रिकवरी जो है वो पेशेंट को 15 से 20 दिन का वक्त लग जाता है। कईयों लोग बताते हैं कि फीवर आना बंद हो गया है, बट शरीर में थकान, हड्डियों में दर्द, जोड़ों में दर्द, आंखों के चारों तरफ दर्द, ये लंबे समय तक रहता है। कुछ लोगों को दो दो तीन तीन महीने तक सीक्वली रहते हैं, बट जो एक्टिव डिजीज़ है वो जनरली 15 टू 20 डेज में ख़त्म हो जाती है, सीक्वली रह सकते हैं। यस,
बिल्कुल। अगला सवाल डॉक्टर रश्मि मेरा आपसे ये है, क्योंकि कई बार हमने देखा है कि जब किसी व्यक्ति को बुखार आ जाता है, डेंगू भी हो जाए, तो दूसरे लोग उसके पास नहीं जाते हैं इस डर से कि कहीं ऐसा ना हो डेंगू उन्हें भी फैल जाए। तो क्या डेंगू छूने से फैलता है? और अगर ये भ्रांति है तो उसे कृपया करके दूर करिए हमारे दर्शकों के बीच।
देखिए, ये एक भ्रांति है। ये लोग अगर ऐसा सोचते हैं तो मैंने आपको पहले ही बताया है, डेंगू मच्छर से फैलने वाली बीमारी है। कृपया मरीज से दूर मत भागिए। अगर कुछ करना चाहते हैं तो मच्छर का ब्रीडिंग रोकिए। उसका तरीका यही है, अपने आस पड़ोस में पानी का इकट्ठा होना रोकिए। अगर कहीं पे भी ज़्यादा पानी का इकट्ठा है, कहीं हो रखा है तो इंसेक्ट इंसेक्टिसाइड्स वगैरह का यूज़ करिए। मॉस्किटो नेट्स का प्रॉपर यूज़ करिए, पूरी बाह के कपड़े पहनिए। हाँ, जो मरीज़ है उससे आपको कोई डर नहीं है। मच्छर जब तक आपको नहीं काटेगा तब तक आपको डेंगू बिल्कुल नहीं होगा। तो ये छूने वाली बीमारी बिल्कुल नहीं है।
तो बिल्कुल, अगर आप भी ऐसा सोचते थे कि डेंगू छूने से फैलता है तो ये भ्रांति डॉक्टर रश्मि ने आज BansalNews के जरिए दूर कर दी है। ये बिल्कुल गलत है। यदि आपके परिवार में या किसी को भी डेंगू है तो आप उसका उचित इलाज करिए, उसकी बराबर आपको देखभाल करना ज़रूरी है। डॉक्टर रश्मि, अगला सवाल मेरा आपसे यह है कि अभी जो दौर कोविड का चल रहा है, जैसा कि पहले भी हमने इसका जिक्र किया था, अगर कोविड के साथ साथ किसी मरीज को डेंगू हो जाता है तो इसके सिम्टम की पहचान कैसे की जाएगी?
देखिए, सिम्टम्स की पहचान सिंपल ये बात है कि अगर डेंगू हुआ है तो थ्रोम्बोसाइटोपिनिया मतलब प्लेटलेट काउंट फॉल करता है। ऐसे कंडीशन में कहीं भी खून का रिसाव शरीर में हो सकता है। तो यदि आपको ऐसा लगता है कि आपके शरीर पे या आपके नोज से या आपके मुंह से कहीं से भी खून का रिसाव हो रहा है तो आप डॉक्टर को तुरंत दिखाइए। प्रॉपर मेडिकल टेस्ट कंडक्ट होने चाहिए। हम जनरली अक्यूट फेज में डेंगू एंटीजन टेस्ट करते हैं, अगर पॉजिटिव आता है तो उसका प्रॉपर ट्रीटमेंट लीजिए। इसके अलावा कंप्लीट ब्लड काउंट करवाते हैं। इसमें दो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, एक प्लेटलेट काउंट, दूसरा हमारा हिमेटोक्रिट। ये दोनों चीज़ों को ऑब्जर्व करना ज़रूरी है। यदि प्लेटलेट काउंट फॉल कर रहा है, इस कंडीशन को हम थ्रोम्बोसाइटोपिनिया बोलते हैं, तो लाइकली चांसेस हैं कि पेशेंट को डेंगू इन्फेक्शन भी साथ में हुआ है। कोविड में जनरली जब तक बहुत ही सीवियर प्रोग्रेशन नहीं होगा या मल्टी ऑर्गन डिसफंक्शन सिंड्रोम नहीं होगा तो थ्रोम्बोसाइटोपिनिया होने के चांसेस ज़्यादा हैं। इसके विपरीत जो कोविड पेशेंट्स हैं उनमें डब्ल्यूबीसी काउंट, जो वाइट ब्लड सेल काउंट है, उन पे असर आता है। डेंगू में ऐसा कम देखने को मिलता है। तो ये तरीका है डिफ्रेंशिएट करने का मेडिकली।
बिल्कुल डॉक्टर रश्मि, आखिरी सवाल मैं आपसे पूछना चाहूंगी कि डेंगू की गंभीर अवस्था क्या होती है, संक्षिप्त में जानकारी दीजिए।
डेंगू की गंभीर अवस्था होती है डेंगू शॉक सिंड्रोम। ये वो कंडीशन है जहां पेशेंट को फीवर आने के बाद शरीर में प्लाज्मा लीकेज होने लगता है, मतलब शरीर में कहीं ना कहीं खून का रिसाव होना शुरू हो जाता है। मैंने आपको बताया था कि डेंगू इन्फेक्शन में प्लेटलेट काउंट फॉल करता है। प्लेटलेट काउंट फॉल होने के कारण शरीर में कहीं पे भी खून का रिसाव होने लगता है। ऐसी कंडीशन में पेशेंट का बीपी फॉल्स करने लगता है, पल्स फीबल हो जाती है, शरीर में कईयों जगहों पे हल्का पानी का इकट्ठा होना, जैसे जिसको बोलते हैं प्लूरल इफ्यूजन या एसाइटिस या सीरोसाइटिस वाला पिक्चर डेवलप हो जाता है। ये जानलेवा कंडीशन होती है। ऐसी कंडीशन अगर है, सांस लेने में तकलीफ आने लग रही है, तो हम पेशेंट को तुरंत आईसीयू में शिफ्ट करते हैं। पेशेंट को प्रॉपर मॉनिटरिंग बेस्ड रखते हैं जब तक पेशेंट का प्लेटलेट काउंट नॉर्मलाइज ना हो जाए, हेमाटोक्रिट स्टेबलाइज ना हो जाए, तब तक हमें प्रॉपर पेशेंट को मॉनिटर करना है, अदरवाइज ये कंडीशन जानलेवा भी हो सकती है।
बिल्कुल, तो कुछ सिम्टम्स डेंगू के डॉक्टर रश्मि ने आपको बताए हैं, उन सिम्टम्स पर आप गौर करिएगा और सबसे ज़रूरी यह है कि ऐसी स्थिति ही निर्मित ना हो, इसलिए आपको तमाम बातों का ध्यान रखना है। बाहर का खाने से परहेज करें, इसके साथ ही अपने आसपास सफाई व्यवस्था का पूरा ध्यान रखिए। डॉक्टर रश्मि, बहुत बहुत धन्यवाद ये जानकारी हमारे दर्शकों तक पहुंचाने के लिए।
Thank you.
तो आज डॉक्टर रश्मि वर्मा ने हमारे साथ डेंगू बुखार के बारे में कई जानकारियां साझा की है। निश्चित रूप से आपको भी आपके तमाम सवालों के जवाब मिल गए होंगे। यदि आप भी इस डेंगू बुखार से परेशान हैं तो लापरवाही ना करें, तुरंत डॉक्टर से संपर्क करें, स्वस्थ रहें, खुद का ख्याल रखें, परिवार का ख्याल रखें। इसी के साथ हमारी खास पेशकश में फिलहाल इतना ही। कल फिर हाजिर होंगे एक नई स्वास्थ्य संबंधी समस्या के साथ और आपको बताएंगे उसके उपचार भी। तब तक के लिए बने रहिए BansalNews के साथ। नमस्कार।